पे लगभग हर फील्ड से रिलेटेड हैक शेयर किए जाते हैं but hey everyone welcome back to my channel this is Mansi. तो आज मैं काफ़ी डिफरेंट टॉपिक आपके लिए लेके आई हूँ। तो रिसेंटली मैं यूट्यूब पे कुछ 5 minute craft hack videos देख रही थी एंड I was wondering कि ये हैक रियल लाइफ में भी वर्क करते हैं या नहीं। तो अगर आप भी craft लवर हैं तो आपने भी इस तरह के 5 minute craft hack videos ज़रूर देखे होंगे और आपके मन में भी आया होगा कि ये hacks Real होते हैं या Fake. तो आज आपके लिए मैं इन hacks को टेस्ट करने वाली हूँ एंड इस चैनल पे आपको लगभग हर फील्ड से रिलेटेड hacks मिल जाएंगे, बट ऑब्वियसली हम सिर्फ craft and art related hacks he test करेंगे। But before we start the video, make sure कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मैं जो भी वीडियोस लाती हूँ उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। And now let's get started. तो यहाँ इन्होंने वीडियो में कुछ मेंशन तो नहीं किया है, बट कोई सोप सोल्यूशन लेके उसमें कलर मिक्स किया है और फिर बबल्स बनाए हैं, तो हम भी ऐसे ही करेंगे। तो सबसे पहले मैं पेपर पे एक ऐसी ही drawing बना के इसे कट कर ले रही हूँ क्योंकि इन्होंने भी पेपर ही यूज़ किया है। तो अब मैंने लिक्विड डिटर्जेंट लिया है, उसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करके कलर मिक्स कर दिया है। तो मैंने यहाँ पे पोस्टर कलर यूज़ किए हैं क्योंकि ये पानी में अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक पेपर रखा है और उसके ऊपर जो हमने कटआउट किया था वो पेपर इस पर प्लेस कर दिया है। अब एक स्ट्रॉ की हेल्प से मैं इस लिक्विड में कुछ बबल्स बना रही हूँ, बट मैं जब इन बबल्स को पेपर के ऊपर ट्रांसफ़र कर रही थी तो ये बबल्स जा नहीं रहे थे और पहले ही फूट जा रहे थे। तो मैंने एक बार फिर से ट्राई किया और इस बार ढेर सारे बबल्स बना के मैंने इसको पेपर के ऊपर कुछ इस तरीके से डाल दिया। बट प्रॉब्लम ये हो रही थी कि जब ये बबल्स फूट रहे थे तो इनके अंदर का पानी निकल के बाहर आ रहा था, तो जिसकी वजह से आप देख सकते हैं पूरा पेपर पानी पानी सा हो रहा है। सो एनीवेज़ हमें अपना हैक टेस्ट तो करना ही था, तो मैंने बाकी के कलर्स लिए और इसी तरह से बबल्स बना के इसको इसके ऊपर ट्रांसफ़र कर दिया। तो एक डॉल्फिन तो मुझे काफ़ी ज़्यादा ख़राब होती हुई दिख रही है, तो जो दूसरी वाली डॉल्फिन है उसके ऊपर मैं बहुत छोटे-छोटे से बबल्स बहुत केयरफुली रख रही हूँ ताकि वो ज़्यादा गीला ना हो। तो इसी तरह से मैंने येलो कलर का भी सोल्यूशन बना के अपनी जो पेंटिंग है या ये जो भी है उसे कंप्लीट कर लिया। तो ये काफ़ी भीग चुका था लास्ट में, तो मैंने इसे ड्राई होने के लिए रख दिया। और ड्राई होने के बाद अब हम इस पेपर को रिमूव करके देखते हैं एंड ये है हमारी फाइनल पेंटिंग। तो इसका जो इफ़ेक्ट है वो तो काफ़ी अच्छा आया है, बट इसका शेप जैसा हमने एक्सपेक्ट किया था वैसा बिल्कुल भी नहीं आया है। तो मुझे लगता है इस हैक के लिए कोई वाटरप्रूफ स्टेंसिल यूज़ करनी चाहिए, बट अभी के लिए तो ये हैक फ़ेल हो गया।
तो ये हैक तो बुरी तरीके से फेल हो गया, बट अगर आपको सच में रियल वाले hacks देखने हैं तो मैंने कुछ टाइम पहले ही अपने पर्सनल hacks आपके साथ शेयर किए थे। आपको आई बटन में वो वीडियो मिल जाएगा, तो उसे भी एक बार ज़रूर चेकआउट करिएगा। तो इस हैक को ट्राई करने के लिए हम सबसे पहले एक नीडल और थ्रेड लेंगे। आप देख सकते हैं कि थ्रेड काफ़ी मोटा है और ये नीडल में इंसर्ट नहीं हो रहा है। तो जैसे कि हैक में दिखाया है, मैंने थ्रेड के ऊपर कुछ इस तरह से टेप स्टिक कर लिया है और इसे इस तरह से कट करके अब हम इसे नीडल में इंसर्ट करेंगे और बहुत ही आसानी से ये थ्रेड नीडल के अंदर चला गया। So this hack was successful. तो इस हैक में दिखाया है कि कोई ब्लंट CISSOR को आप कैसे शार्प बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये CISSOR है जो कि बिल्कुल भी काम नहीं कर रही है। तो हम कोशिश करेंगे इसे शार्प बनाने की। तो हैक में दिखाया था कि उन्होंने एक फॉइल ली है और इसे दो तीन बार फोल्ड किया था और फिर CISSOR से इस फॉइल को कई बार कट किया था। तो हैक में तो उन्होंने सिर्फ दो तीन बार ही कट किया था और उनकी CISSOR शार्प हो गई थी, बट हम काफ़ी ज़्यादा बार इसे कट कर लेंगे ताकि हमारी CISSOR और ज़्यादा अच्छे से शार्प हो जाए। तो चलिए अब इसे टेस्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इससे अभी भी कट नहीं हो रहा है। तो चलिए एक बार और ट्राई करते हैं। तो एक बार मैं फिर से एल्यूमिनियम फॉइल ले रही हूँ और इसको कई बार CISSOR से कट कर रही हूँ। तो मैंने एक और पीस फॉइल का लिया है और इसे भी मैंने कई बार कट करके इसे शार्प करने की कोशिश की। तो चलिए अब दोबारा से टेस्ट करते हैं और इस बार भी CISSOR बिल्कुल वैसी की वैसी ही है, बिल्कुल भी शार्प नहीं हुई है। तो आप देख सकते हैं कि ये हैक बिल्कुल ही Fake था। तो बहुत ही आसानी से इन्होंने ये perfect circle बना दिया। तो चलिए हम भी ट्राई करते हैं। तो इसके लिए आपको अपना हाथ एक जगह पे रखना है और जो पेपर है उसे रोटेट करते जाना है। तो ये था मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट जो कि ओके ओके था। तो मैं एक बार और ट्राई करती हूँ। तो दोबारा से मैं पेपर को इस तरह से रोटेट कर रही हूँ और इस टाइम बिल्कुल perfect circle बन के आया है। सो, मैंने कई बार ट्राई किया और हर बार मुझे perfect circle मिल गया। So this hack was definitely a success. तो अभी तक का वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आ रहा है तो वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिएगा। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट हैक की तरफ।
तो इस ट्रिक से इन्होंने ग्लास कंटेनर को बिल्कुल सिरेमिक जैसा लुक दिया है। तो चलिए हम भी ट्राई करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक्रेलिक कलर में बेकिंग सोडा मिक्स कर दिया है। क्वांटिटी मेंशन नहीं की थी तो मैंने भी अपने हिसाब से इसे मिक्स कर दिया है। तो कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी आई है। तो अब एक स्पॉन्ज की हेल्प से मैं इसे ग्लास बॉटल के ऊपर अप्लाई करूँगी। तो धीरे धीरे करके मैंने इसे डैब डैब करते हुए जैसे कि वीडियो में दिखाया था, वैसे मैंने इसे पूरी बॉटल को कवर कर दिया है। तो अब हम इसे ड्राई होने देंगे और ड्राई होने के बाद इसका लुक कुछ इस तरीके का आया है। और जब मैं इसे टच कर रही थी तो इसकी लेयर निकल के बाहर गिर रही थी।
और इसका लुक भी ओरिजिनल वीडियो जैसा नहीं आया है। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो जो चीज़ इन्होंने मिक्स की है और बाद में जो चीज़ अप्लाई की है, वो दोनों शायद अलग अलग चीज़ें हैं क्योंकि दोनों का कलर भी काफ़ी डिफरेंट था।
या हो सकता है मैंने कुछ गलत किया हो, बट अभी के लिए ये हैक फेल हो गया। तो यहाँ पे इन्होंने tracing का एक तरीका बताया है। तो इसके लिए पहले तो मैं जैसे उन्होंने दो पेंसिल्स को इस तरीके से अरेंज किया था, मैंने भी रबर बैंड की हेल्प से दो पेंसिल्स को कुछ इस तरीके से बांध दिया है। बट ये दोनों पेंसिल्स अपनी जगह पे बिल्कुल भी फिक्स नहीं है, बहुत ज़्यादा अपनी जगह से मूव कर रही हैं। तो देखते हैं कि ये वर्क करता है या नहीं। तो मैंने यहाँ पे drawing प्लेस कर ली है और इसे मैं ट्रेस करने की कोशिश करती हूँ। बट जब मैं ड्रॉ कर रही थी तो इस तरीके से ड्रॉ करना बहुत ही अनकंफर्टेबल हो रहा था, क्योंकि पेंसिल्स भी अपनी जगह से हिल रही थी, पेपर भी मूव कर रहा था। तो पहले मैंने पेपर को सेलो टेप की हेल्प से एक जगह पे स्टिक कर दिया और मैंने फिर से इसे ट्रेस करना स्टार्ट किया। एंड मैं सच बताऊँ तो इस तरीके से ट्रेस करना बहुत ही मुश्किल हो रहा है। तो पता नहीं इसे करना ही क्यों है, इससे अच्छे भी और तरीके हैं tracing करने के, आप उन्हें ट्राई कर सकते हैं। बट चलिए इससे हमें ये तो पता चला कि हमें tracing करने के लिए कौन सा मेथड यूज़ नहीं करना है। बट चलिए अभी टेस्ट करने बैठे हैं तो इसे पूरा टेस्ट कर ही लेते हैं। तो मैं पूरी drawing को जैसे तैसे कंप्लीट कर रही हूँ और कंप्लीट करने के बाद जो आप एंड रिज़ल्ट देखेंगे तो आप देखिए कुछ इस तरीके का कुछ हमें मिला है, जो कि मुझे नहीं पता है क्या बन के आया है। तो मैंने सोचा इस बार क्यों ना एक आसान सी drawing को ट्रेस किया जाए। तो इस बार मैं एक बहुत ही बेसिक सा हार्ट शेप ट्रेस कर रही हूँ और इस बार भी ये हैक काम नहीं किया। आप देख सकते हैं कि इसका शेप बहुत ही डिफरेंट सा आया है। तो क्योंकि ये पेंसिल्स अपनी जगह से बहुत मूव कर रही हैं तो ये हैक मुझे नहीं लगता कि काम कभी करेगा। तो ये हैक भी होता है फेल।
तो यहाँ पे इन्होंने दिखाया है कि आप किसी प्लेन कपड़े को कैसे प्रिंटेड बना सकते हैं। तो मेरे पास कोई भी वाइट फैब्रिक नहीं था, बट कोई नहीं, हम इसे ही काम चला लेंगे। हमें सिर्फ हैक को टेस्ट ही तो करना है। तो सबसे पहले मैंने कुछ फ्लावर्स इस तरह से प्लेस करके उन्हें सेलो टेप की हेल्प से सिक्योर कर दिया है अपनी जगह पे। अब हम किसी भी भारी चीज़ से इन फ्लावर्स को अच्छे से हिट करेंगे, तो जिससे कि इन फ्लावर्स का जूस निकल के बाहर आएगा और इसका शेप कपड़े के ऊपर प्रिंट हो जाएगा। तो अब बारी है फाइनल रिज़ल्ट देखने की। तो जैसे ही मैंने टेप को रिमूव किया तो इसका शेप बिल्कुल भी फ्लावर के जैसे नहीं आया, बल्कि यहाँ पे कुछ अजीब से टेढ़े मेढ़े से धब्बे बस टी शर्ट के ऊपर आ गए हैं और कुछ भी नहीं हुआ है। तो मैंने सोचा कि मैं एक बार एक दूसरा फ्लावर लेके इसे फिर से ट्राई करती हूँ। तो इस तरह का मैंने एक फ्लावर लिया और इसे दोबारा से इसके ऊपर टेप की हेल्प से स्टिक कर दिया। और इस बार मैंने बहुत ही पेशेंस के साथ इसको हर तरफ से बहुत अच्छे से हिट किया और अब देखते हैं कि इसका लुक कैसा आता है। सो फाइनली इस वाले फ्लावर का शेप बिल्कुल अच्छे से आ गया है। तो इसी तरह के मैंने और फ्लावर्स लिए और उसे दोबारा से इस हैक को ट्राई किया और इस बार इस सारे शेप बहुत ही अच्छे से निकल के आए हैं। तो मुझे लगता है कि ये हैक काम तो करता है, बट आपको बहुत ही पेशेंस के साथ इसे करना पड़ेगा एंड आप कौन सा फ्लावर यूज़ कर रहे हैं उस पर भी डिपेंड करता है। So this hack was successful. तो ये हैक तो मुझे डेफिनेटली ट्राई करना था क्योंकि मैं hanging Planters अक्सर बनाती रहती हूँ और जैसा कि वीडियो में दिखाया है कि ये हैक फटाफट से दो मिनट में हो जाता है और कोई भी नॉट्स बनाने की ज़रूरत नहीं, ज़्यादा मेहनत करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इसे ट्राई करते हैं। तो जैसे कि उसमें दिखाया था, मैं बिल्कुल उसी तरीके से रोप को अरेंज कर रही हूँ और मुझे ये भी देखना था कि ये ग्लास इसमें अच्छे से फिक्स रहेगा या नहीं। तो कुछ इस तरीके से मैंने इसे कंप्लीट कर लिया है और ग्लास भी इसमें काफ़ी अच्छे से फिक्स हो गया है, बहुत ही स्टर्डी है और गिरने के भी इसके कोई चांसेस नहीं हैं। तो इस तरह से आप अपने प्लांटर्स को भी हैंग कर सकते हैं। So this hack was successful.
तो ये थे आज के सारे hacks और अगर आपने भी इस तरह के कोई हैक वीडियोस देख रखे हैं और आप चाहते हैं कि मैं उन्हें टेस्ट करूं तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे मुझे डीएम कर सकते हैं। और आप लोग इनमें से कौन सा हैक ट्राई करना चाहेंगे वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। I hope कि आपने आज का वीडियो एंजॉय किया होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.